नमस्कार, आज का हमारा पाठ सूरदास के पद बहुविकल्पी प्रश्न सूरदास के पद के पाठ के आज मैं आपको बता रही हूँ। इसमें पहला प्रश्न है, उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, यह पद किस कवि का है? इसका उत्तर होगा सूरदास। दूसरा प्रश्न है, उद्धव कौन है? उद्धव यहाँ उद्धव हैं। तीसरा प्रश्न है, हमारे हरिहारिल की लकड़ी, यह कथन किसका है? यह कथन गोपियों का है। प्रश्न है, योग का संदेश गोपियों को कैसा लगा? उन्हें कड़वी ककड़ी जैसा लगा योग का संदेश। पांचवा प्रश्न है, गोपियों के अनुसार राजनीति में निपुण कौन हो गया है? गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण राजनीति में निपुण हो गए हैं। गोपियों के लिए व्याधि क्या है? व्याधि बीमारी को कहते हैं, यानी रोग को कहते हैं। प्रश्न है, गोपियों के अनुसार योग की शिक्षा कैसे मन के लोगों के लिए उचित है? वह कहती हैं कि चंचल मन वालों के लिए योग की शिक्षा उचित है। प्रश्न है, सच्चा राजधर्म किसे सुखी रखना है? सच्चा राजधर्म प्रजा को सुखी रखना है। प्रश्न है, श्री कृष्ण ब्रज से मथुरा जाते समय ब्रज के किसका मन चुरा कर ले गए थे? गोपियों का मन चुरा करके ले गए थे। सूरदास का जन्म कौन से सन में हुआ था? सन 1478। सूरदास का निधन कौन से सन में हुआ था? सन 1583। सूरदास के काव्य की भाषा कौन सी है? ब्रज भाषा में वो लिखते हैं, ध्यान रखिएगा। सूरदास किस रस के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं? वात्सल्य रस के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। वात्सल्य रस जो होता है माता का पुत्र के प्रति जो जो भाव होता है उसे कहा जाता है। अपरस रहत स्नेह तगाते, यहाँ अपरस का क्या अर्थ है? नीरस। अपरस का अर्थ है नीरस। पुरइनी पात का किसका पत्ता होता है? यह कमल का पत्ता होता है। गुर चेटी जो पागी में गुर, इसमें गुड़ क्या है? यहाँ पर गुड़ जो है गुड़ है। प्रीति नदी में पाउन बोरो में कौन सा अलंकार है? यहाँ पर रूपक अलंकार है। मन की मन ही मांझ रही, यह किसकी दशा किसकी है? यह गोपियों की दशा है। उनकी मन में उनकी जो बात थी वो मन में ही रह गई थी। अवधि आधार आस आवन की, इसमें कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार है। उतते धार बही, किसकी धार, किस चीज की धार है? योग की धार है। हारिल कौन है? हारिल एक पक्षी का नाम है।
समुची बात कहत मधुकर के में मधुकर कौन है? मधुकर यहाँ पर उद्धव हैं। उद्धव को भौरा कहा है। मधुकर का मतलब होता है भौरा। गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण क्या पढ़ आए हैं? उनके अनुसार श्री कृष्ण राजनीति पढ़ आए हैं। उद्धव भले लोग आगे के, आगे के में क्या है? यहाँ पर पहले के, पहले के लोग जो हैं उन्हें आगे के लोग कहा गया है। गोपियाँ श्री कृष्ण से क्या वापस चाहती हैं? उनका मन वापस चाहती हैं जो वो ले गए थे जाते हुए। फिर वो कहती हैं अति बड़भागी किसे कहा गया है? अति बड़भागी जो हैं गोपियाँ उद्धव को कहती हैं। चेतन अचेतन अवस्था में गोपियाँ किसका नाम रटती हैं? कृष्ण का। हमेशा कृष्ण का नाम वो लेती रहती हैं। किसके ना आने से गोपियाँ व्याकुल हैं? कृष्ण के नहीं आने से गोपियाँ यहाँ पर व्याकुल हो चुकी हैं। सुनत जोग लागत है ऐसो ज्यों करुई ककरी में कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है। यहाँ पर तुलना की गई है, कड़वी ककड़ी की तुलना की गई है जोग से, इसलिए यहाँ पर उपमा अलंकार है। विरहिनी विरह दही में, दही का क्या अर्थ है? यहाँ पर दही का अर्थ है जलना, दह यानी जलन होती है और दही का यहाँ पर अर्थ है जलना। अपरस सन रहत सनह तगाते, तगा का क्या मतलब है यहाँ पर? यहाँ पर तगा का मतलब है बंधन। सू तो व्याधि हम कौन ले आए, यहाँ पर व्याधि का क्या अर्थ है? व्याधि का यहाँ पर तात्पर्य है रोग यानी बीमारी। गोपियाँ क्या नहीं सुनना चाहती थी? गोपियाँ योग का संदेश नहीं सुनना चाहती थी। हारिल पक्षी की क्या विशेषता है? पैरों में लकड़ी पकड़ करके वह रहता है, यह उसकी विशेषता होती है। चाहती होते ही गुहारी, गुहारी में क्या शब्द का क्या अर्थ है? गुहारी का रक्षा के लिए पुकारना, रक्षार्थ पुकारना होता है गुहार लगाना। गोपियों का मन चुराकर कौन ले गया था? गोपियों का मन चुरा करके कृष्ण ले गए थे। गोपियों के अनुसार पहले से ही चतुर कौन था? पहले से चतुर श्री कृष्ण थे। यह आपको सूरदास के पद के मैंने जो है बहुविकल्पी प्रश्न बताए हैं। यदि आपको और किसी पाठ के बहुविकल्पी प्रश्न पढ़ने हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और इसके अलावा जो भी पाठ हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, जिसमें आप चेक करके अपनी पूरी Hindi की पढ़ाई पढ़ सकते हैं। Thank you for watching.